में आज हम तेन कलर में यह आप जितने भी खलर आपके पास हैं इसे आप मल्टी कलर में भी बना सकते हैं यह बहुत ही प्यारा सा सुन्दर्शा फ्लावर शेप डोर मेट बनाएंगे उसके लिए देखे इतनी चोड़ी पट्टी काटली है आपके पास पुरानी चुन्नी है स या आपके पास कोई भी पुराने करते हैं उनसे आप इतनी चोड़ी-चोड़ी पटियां कात ले आपके पास जो भी कलर हैं आप उन्ही स्क बना सकते हैं देख इस तरह से ही मैंने इस और का ज़यां गज्यारlden गज्वाएं आप सभी color में इसे बना सकते हैं देखिए इस तरह से यह मैंने जो आपके पास थोड़े-थोड़े से कपड़े बच जाते हैं उनसे भी आप इसे बना सकते हैं क्योंकि यह flower shape है इसमें आप हर flower को अलग-अलग shape कलर में बना सकते हैं तो देखिए उसे बनाने के लिए हमें इसमें फंदे डालेंगे तो फंदे डालने के लिए देखिए हम इसमें 18 फंदे डालेंगे बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं इसमें फंदे डालूँगी यहाँ पर देखें इस तरह से हम यहाँ पर एक नोट बना लेंगे ऐसे यह देखें इस तरह से इसे बूझ ज़्यादा टाइट ने डालेंगे इस तरह से डालेंगे ऐसे और यहाँ पर आठारा फंदे डालेंगे देखें दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, और यह आठारा देखें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, स्तरा, आठारा आठारा फंदे डालेंगे हम इस तरह से इसमें और देखें फर्स्ट रो हम बिल्कुल सिंपल तरीके से उतार लेंगे देखें इस तरह से फंदे डालते हैं तो हम फर्स्ट रो आराम से निकालते हैं इस तरह से थोड़ा सा आराम से बनाए इस रो को ऐसे इस तरह से बिल्कुल सिंपल तरीके से एक रो साधा लगा लेंगे मूतियासान इसे बनाना आप इसे बड़ा बनाना चाहें तो इसमें दो के मल्टिपल में मैंने यहां पर 18 फंदे डाले हैं आप इसमें 20 फंदे डालें 22 फंदे डालें इस तरह से देखें यहां पर फर्स्ट रो थोड़ा सा अराम से निकालेंगे यहां है इस तरह से देखें यह देखे फस्ट रो हमने बना ले हैं इस तरह से देखे अब इस साइड से भी हम इस रो को बना लेंगे देखे इस फंदे को उतारेंगे पट्टी को अपने तरफ करेंगे और यहाँ पर देखे इस पट्टी को साथ में ऐसे ले लेंगे इस प्रसे बिजी एंग हम बिल्कुल सिंपल तरीके से ऐसे उतार लेंगे एक रो इदर से एक रो इदर से बिल्कुल सिंपल बनानी है यह देखिए इस तरह से हमने बिल्कुल एक रो इदर से बनाई और एक रो इदर से अब देखिए यहां पर हम इस फंदे को सलाई में डालेंगे और इसको नीचे से घुमाएंगे पट्टी को ऐसे और यहां पर देखिए हमने एक फंदा बढ़ा लिया है इस तरह से घुमाके और बाकी रो उल्टा-उल्टा बना लेंगे लास्ट के दो फंदे हम छोड़ देंगे यह देखे और यह लास्ट के दो फंदे छोड़ देंगे वापिस यह इसे पलट जाएंगे इस फंदे को उतार लेंगे और उल्टी रो उल्टा-ल्टा बना लेंगे देखिए अगर आपको उल्टा-ल्टा बनाने में दिक्कत आती है तो आप इसे सीदी सीदी स्लाईयों से भी बना सकते है यहाँ पर मैं इसे उल्टी स्लाई से बनाऊंगी आप इसे सीदी सीदी स्लाईयों से भी बना सकते है जैसे यह उल्टी सलाईयां बना रहे हैं उसी तरह से उसमें आपको दोनों तरफ से सीधी सीधी सलाई बनाते हुए बनाना है यह देखिए उल्टी रो हमने उल्टा उल्टा बना लिए है जो फंदा बड़ा था उस फंदे को भी बना लेंगे देखिए फिर से हम यह पर एक फंदा बड़ाएंगे उसके लिए देखिए इस तरह से पट्टी को पकड़ेंगे और सलाई के निचे से ऐसे गुमा लेंगे यहां पर हमने दो फंदे बड़ा दिये हैं और लास्ट के दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे तो चलिए इस रो को यहां पर दो फंदे रहने तक यह देखिए दो फंदे फिर से छोड़ेंगे और वापिस ही इसे पलट जाएंगे ऐसे इस पंदे को उतार लेंगे ऐसे और यहां पर देखिए उल्टी रो में हमें कुछ भी नहीं करना है उल्टी रो ऐसे ही उल्टा-उल्टा बना लेनी है पूरी रो उल्टा-उल्टा बना लेंगे देखिए इस तरह से यह देखिए अब हम यहाँ पर फिर से फंदा बढ़ाएंगे देखिए मैं एक बार फिर से बताती हूँ आपको इस तरह से नीडल्स में डालाई से फंदे को और पट्टी को नीचे की तरफ से ऐसे ऐसे गुमा लेंगे और यहाँ पर देखिए हमारा फिर से एक फंदा बढ़ दया तो यहाँ पर हमने तीन फंदे बढ़ा लिए और पिछे की साइड हम दो दो फंदे छोड़ते वे जाएंगे तो इसी तरह से हमने यहाँ पर आगे की साइड है पर नो फंदे बढ़ाने हैं और यहाँ पर हम आठारा फंदे दो दो करते वे छोड़ते वे जाएंगे तो चलिए इस रोमे में आपको फिर से दो फंदे छोड़के दिखाते हूँ देखिए इस तरह से देखे, तो फंदे फिर से छोड़ देंगे हम, दो फंदे हमने पहले छोड़े, दो फंदे फिर छोड़े, यहां पर हमने छै फंदे छोड़ दे, इसी तरह से हम यहां पर अठारा फंदे छोड़ देंगे, और यहां पर आगे की तरफ नो फंदे बढ़ा लेंगे और उल्टी रो में हमें कुछ भे नहीं करना है उल्टी रो ऐसे ही उल्टा-उल्टा बना लेनी है तो देखिए इसमें 9 फंदे बड़ाने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी इस तरह से इस उल्टी रो को उतार लेते हैं यहां पर देखिए आमने 3 फंदे आगे की साइड बड़ा लिए और 6 फंदे पीछे की साइड छोड़ दिये हैं तो ऐसे ही आमने पीछे की साइड 18 फंदे छोड़ने हैं और यहां पर इस साइड देखिए यहां पर हमें 9 फंदे बड़ाने हैं इस साइड से दो दो करते वे अठारा फंदे छोड़ लेंगे तो चलिए मैं यहाँ पर नो फंदे बढ़ाने के बाद और यहाँ पर आठारा फंदे छोड़ने के बाद आपको दिखाऊंगे कि आगी कैसे बनाना है यह देखी हमने यहाँ पर नो फंदे बढ़ा लिये हैं और यहाँ पर दो दो करते वे देखे दो चार चे आठ दस बारा चोदा सोला अठारा अठारा फंदे हमने यहाँ पर दो दो करके छोड़ दिये हैं और यहाँ पर देखे दो दो चार दो छे दो आठ और एक नो नो फं 2पंद का एक फंदा बनाएंगे हैं पर देखे इस तरह से दो पन देका एक बनाया और देखे ए2 3 4 पांच 6-7 और यह आठ요 यह ले लिए हमने और दो फंदे हम यहां से ले लेंगे जो हमने दो दो फंदे करके छोड़े थे उसी तरह से अब हम दो दो फंदे साथ में लेके बना लेंगे तो देखे वापिस यह से पलट जाएंगे और इस तरह से इस फंदे को उतार लेंगे यह देखे जिस तरह से हमन एक एक फंदा यहाँ पर बढ़ाया था अब हम एक एक फंदा इस साइड से गटाते वे जाएंगे और पिछे की साइड से दो दो फंदे लेखते वे जाएंगे तो देखें इहें देखें फिर से हम यहाँ पर एक फंदा गटाएंगे देखें दो का एक बनाएंगे इस तरह स दो फन दे लिए और दो का एक बना दिया और देखिए दो तीन चार पाँच 6 साथ आठ नो दो फन दे हम फिरसे यहां से ले ले लेगे तो देखेBen यहांपर हमारी गेपिंग है तो गेपिंग को बने के लिए हम यहां से एक फंदा लेंगे और यहां पर दो का एक फंदा बना देंगे इस तरह से दो फंदे हमने फिर से पिछे से ले लिए और वापिस यह इसे पलट जाएंगे देखिए इसी तरह से दो दो फंदे यहां पर लेखते वे जाएंगे और आगे की साइड एक एक फंदा ग पैस किया कीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच के कमेंट बोक्स में लिखके जरूर बताएगा कि आपको मेरा पैरा सा डॉर मैट कैसा लगा और अपने फ्रेंड्स ग्रूप में सेर कीजी देखिए फिर से हम यापर एक फंदा गटाएंगे दो का एक फंदा बना देगे और लास्ट के दोफंदे फिर्शे साथ में ले लेंगे इस तरह से देखे बनाएंगे भोत ही जी है फ्रेंड्स इसे बिगनर भी आसानी से बना सकते हैं जिने उल्टा सीदा बनाना आता है इस तरह से देखे और वो भी आपके पास जो पुरानी चुन्नी साड़ी वेस्ट जीए आप इसे टेबल मैट में यूज कीजिए इस तरह से देखे दो फंदे हम फिर्शे साथ में ले लेंगे ऐसे यहां पर जो गैपिंग आती है उसमें यहां से हम एक फंदा उठाएंगे और इस दो का एक बनाते जाएंगे देखे फिर्शे हम यहां से पलट जाएंगे और इस दो को बना लेंगे भोत ही जीए इसे बनाना भोत ही आसानी से आप इसे बना सकते हैं और भोत ही जीए में इसे आपको स्टेप बाई स्टेप बनाना बताती हूं देखे अगर आपको कुछ समझ ना आए तो आप कमेंट बोक्स में लिखके पूछ सकते हैं कि आपको क्या समझी नहीं आया तो देखिए इस तरह से ये बन के आएगा हमारा फिर से हम दो का एक बनाएंगे यहां पर देखिए इस तरह से दो फन दे लिए और उसका एक बना देंगे और फिर से लास्ट के दो फन दे साथ में बना लेंगे, ऐसे, इस तरह से देखें, फिर जासे हम एक फंदा उठाएंगे, इस तरह से, देखें, यहाँ पर इस तरह उठाया फंदा, और दो का एक बना लेंगे, ऐसे, और आगे वाला फंदा बना लेंगे, वापिस यह इसे पलट जाएंगे इस तरह से देखिए और उल्टी रो में हमें कुछ भी नहीं करना है उल्टी रो ऐसे ही उल्टा-उल्टा बना लेनी है यह देखिए इस तरह से देखिए हम बनाएंगे फिर से हम यहाँ पर दो काएक बनाएंगे और इसी तरह से इन सभी फंदों को दो काएक करते हुए हम यहाँ पर नो फंदे गटाएंगे और यह अठारा फंदे दो दो जो करके हमने छोड़े थे उन्हें साथ में बना लेंगे तो चलिए मैं यहाँ पर नो फंदे घता लेती हूँ और दो-दो करके सभी फंदे इसमें साथ में ले लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाती हूँ यह देखे हमारी यह पर एक कलीवन के आगई है जैसे हमने यहाँ पर नो फंदे बड़ाए थे यहां पर देखें फिर हम जब इसको यहां पर एक-एक फंदा घटाएंगे और साथ में दो-दो फंदे लेते हुए इसको complete करेंगे तो देखें फ्रेंड्स अठारा फंदे में भी हमारा यह काफी बड़ा बनके आएगा इस तरह से जब हम यह बनाएंगे इस तरह के फ्लावर हमारे बनके आएंगे तो इसे कोलाई में बनाएंगे तो यह काफी बड़ा बनके आएगा तो देखें अब हम यहां पर second color लगाए तो यहां पर देखिए इस तरह से इस पट्टी को ले लेंगे हम इस पंदे को बनाया अब देखिए इस पट्टी को साथ में इस तरह से दबाते वे चलेंगे ताकि हमारा उल्टे साइड से भी पिनिसिंग के साथ बन के आए जैसे इस पट्टी को इस तरह से दबाएंगे ऐसे एक वर फिर से दबा लेंगे आपके पास जो भी कलर है आप वही कलर लगा ले मैं इसमें यहाँ पर यैलो कलर लगाऊंगी तो देखिए इस पूरी रो को हम उल्टा उल्टा बनाएंगे एक यह रो और एक रो इधर से एक रो इधर से क्यलो कलर से बना लेंगे हम आप इसमें जो भी कलर जितने भी कलर लगाना चाहे है लगा सकते हैं पूरी मैट में आप हर पत्ती को इस तरह से फ्लावर को अलग-अलग कलर में भी बना सकते हैं आप इसे एक कलर से भी बना सकते हैं अगर आप इसे एक कलर से बनाना चाहें तो देखिए इस तरह से यहाँ पर देखिए हम इस सफन को उतारेंगे, बनाएंगे नहीं, अगर हम इसे बनाएंगे, तो यहाँ पर हमारे जो मैट में, कॉल बनके आएगा, इस तरह से देखिए, पट्टी को अपने तरफ करके, उल्टी रो में कुछ भी नहीं करना है, यह दो रो हमें, ऐसे ही, सिं को यह दे कि एक रोई दर्शे और एक रोई दर्शे हमने बना ली है अब हम देखिए यहाँ पर फिर से फंदा बढ़ाएंगे यहाँ पर इस फंदे को ऐसे लिया इस पट्टी को साइड में कर लेंगे इस तरह से देखिए और इसे नीचे से गुमा लेंगे सलाई के नीचे से इस तरह से घुमाएंगे और यहाँ पर देखे एक फंदा आमारा बढ़ दया और इस पूरी रो को लास्ट के दो फंदे छोड़ने तक बना लेंगे ऐसे देखे जिस तरह से हमने एक पत्ती बनाई उसी तरह से हम पूरा डॉर मेट बनाएंगे फ्रेंड्स देखे पूरा डोर मैट बनाने में वीडियो काफी लंबी हो जाती है तो इसलिए एक ही पत्ती में मैंने आपको पूरा डोर मैट बनाने का तरीका बता दिया है इसी तरह से आप सभी पतिया बना लेंगे और आसानी से आप इस डोर मैट को बना लेंगे देखे, दो फंदे छोड़ेंगे, एक बार फिर से बताते हूँ आपको, और वापिस से इसे पलट जाएंगे इस फंदे को उतार लेंगे, और उल्टी रो में कुछ भी नहीं करना है, उल्टी रो ऐसे ही उल्टा-उल्टा बना लेनी है ये देखिए एक बार मैं फिर से आपको फंदा बढ़ा के दिखाऊंगी आगे की तरफ हमें एक-एक फंदा बढ़ाते वे जाना है वो पिछे की साइड से दो-दो फंदे छोड़ते वे जाना है देखिए इस तरह से उल्टी रो में हमें कुछ भी नहीं करना है उल्टी रो ऐसे ही ये वैसे हमारी सीधी साइड है सीधी साइड से हमें ऐसे ही बनाते वे जाना है देखिए और पट्टी हम हमेशा उल्टी साइड से ही दूसरा कलर लगाएंगे यह देखिए फिर से हम एक फंदा बढ़ाएंगे इस तरह से इस लाई में यह डाला फंदा और इस तरह से पट्टी को गुमा लेंगे ऐसे ऐसे देखिए यह पर एक फंदा हमने पहले बढ़ाया एक फंदा आप की बार बढ़ा लेंगे इस तरह से देखिए पर इस पट्टी को इस तरह से fold करते वे अगर हम इस तरह से पट्टी काटते हैं तो इसमें हमें गाठ लगाने के जुरूत नहीं पड़ती है और इस तरह से fold करते वे इसे बना लेंगे यहाँ पर हमारा देखिए जोड नहीं आएगा इस तरह से ऐसे फोल्ड करेंगे और ऐसे बना लेंगे इसी तरह से देखिए जैसे हमने इस पत्ति को बनाया है इस पत्ति को बनाया इस वाले फ्लावर को बनाया उसी तरह से हम पूरे डोर मैट को बना लेंगे तो यहाँ पर म तो अलग अलग color से भी बना सकते हैं तो चलिए मैं थोड़ा सा बनाने के बाद आपको दिखाऊंगे एधच्यी लास्ट के 2 फंदे हुम तिर से छोड़ देंगे मैं एक बार आपको फिर से 2 फंदे छोड़ के दिखाती हूं यह दो फंदे फिर से चोड़ेंगे और वापिस से पलट जाएंगे इसी तरह से देखिए हमने इस पूरे डोर मैट को कम्प्लेट करना है अब हम यहाँ पर 9 फंदे इस साइड से बढ़ाएंगे यहाँ पर देखिए 9 फंदे बढ़ाएंगे और 2-2 करते हुए 18 फंदे हम इस साइड छोड़ देंगे जब हम फंदे घटाएंगे तो हम 1-1 फंदा आगे की तरफ से हर उल्टी सलाई में घटाएंगे और पिछे से 2-2 फंदे साथ में बनाते वे चलेंगे तो इसी तरह से जैसे मैंने आपको इस पत्ती को बनाना बता है उसी तरह से इस पूरे डोरमेट को बना लेंगे फ्रेंड्स देखे अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगते तो प्लीज प्लीज वीडियो को लाइक किया कीजिए चैनल को सब्सक्राइब किया कीजिए साथ में जो बेल आइकोन है उसे प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफकेशन सल से पहले आप तक पहुंच के और कमेंट बोक्स में लिखके जरूर बताएगा कि आपको मेरा प्यारा सा डोरमेट कैसा लगा तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा बनाने के बाद दिखाते हूँ